आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं सामंतवाद के बारे में, ठीक है। तो हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग सामंतवाद क्या है, सामंतवाद की परिभाषा क्या होती है और सामंतवाद के कौन-कौन से प्रमुख तत्व हैं, ठीक है, और सामंतवाद की उत्पत्ति कैसे हुई, सामंतवाद की विशेषताएं क्या हैं एवं उसके लक्षण क्या हैं, और सामंतवाद का पतन कैसे हुआ, ठीक है, और उसके क्या-क्या कारण थे। तो ये सभी चीज़ें हम लोग आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। इसके बाद आपको सामंतवाद के बारे में दूसरा वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत हम लोग करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो हम लोग जानेंगे कि सामंतवाद क्या है। तो सामंतवाद के बारे में देखिए, पहले मैं आपको समझा देता हूँ, उसके बाद परिभाषा ये वगैरह है जो लिखने के लिए आपके एग्जाम में आ सकता है, तो आप ये लिख सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि सामंतवाद क्या है, ठीक है, समझने का प्रयास कीजिएगा। पहले के समय में जो राजा होता था, ठीक है, राजा जो होते थे वो सबसे ऊपर होते थे, मतलब सबसे जो शक्तिशाली होते थे वो राजा होते थे, ठीक है। और राजा के अधिकार में जो राज्य की जो जितनी भी ज़मीनें थीं वो सभी, जितना भी राज्य था वो सभी राजा के अधिकार में था। अब राजा एक है तो एक राजा जब सभी ज़मीन पर जो है अपने राज्य के सभी ज़मीनों पर खेती वगैरह करवा तो नहीं सकता था। एक साथ सब जो है इतने बड़े राज्य पर जो है अपना जो निरीक्षण परीक्षण जो भी है, ठीक है, मतलब देख रेख उसका नहीं कर सकता था, ठीक है। एक राजा अपने सभी राज्यों जो अपने जितने भी मतलब बड़ा राज्य है उसका, ठीक है, राजा का राज्य बहुत बड़ा होता है, तो इतने बड़े राज्य की ज़मीन को देख रेख करना आसान नहीं था राजा के लिए। तो राजा क्या किया कि कुछ लोगों को ज़मीन के टुकड़े कर करके, मतलब ऐसे ज़मीन को बांट करके ऐसे दे दिया कुछ लोगों को, ठीक है। तो राजा क्या किया कि कुछ लोगों को ज़मीन दे दिया, ज़मीन को बांट करके, जैसे मान लीजिए ज़मीन को इतना ज़मीन दे दिया इस आदमी को, ठीक है, और इतना ज़मीन दे दिया इस आदमी को, ठीक है। इस तरह से और लोगों को जो है राजा क्या किया कि अपना ज़मीन जो है दे दिया उसके अधिकार में, ठीक है। अब ये जो जिनको ज़मीन दिया राजा, ये आदमी लोग क्या करते कि इस पर इसकी देख रेख करते, इस ज़मीन की देख रेख करते और इस पर खेती वगैरह करवाते। यही इन आदमियों का काम था, इन व्यक्तियों का काम था। तो अब ये जो व्यक्ति हैं इनको कहा गया सामंत।
क्या कहा गया? सामंत कहा गया। ठीक है, जैसे एक नाम होता है ना, जैसे राजा के दरबार में जो काम करते हैं, जो सलाहकार वगैरह होते हैं, उसको मंत्री कहते हैं। ठीक उसी तरह राजा का के लिए जो भूमि की देखरेख कर रहे थे उसको सामंत कहा गया। तो इन सामंत जो थे भूमि के जो है उनको जितना भूमि दिया जाता था राजा से, उसकी वो लोग देख रेख करते थे, उस पर खेती करवाते थे और जो भी कर वसूलते थे वो सभी राजा को देते थे, कुछ अपने पास रखते और कुछ राजा को देते। तो इस तरह से सामंतवाद की उत्पत्ति हुई थी, यानी सामंतवाद इसी को कहा जाता था। तो अब तो समझ गए होंगे आप लोग कि राजा के अधिकार में पूरा राज्य होता था और यही राज्य को बांट करके जो है राज्य की भूमि को बांट करके राजा जो है सामंतों को अपना जमीन दे देता था उस, उसकी देख रेख करने के लिए, उस पर खेती करवाने के लिए, क्योंकि अकेले राजा जो है इतने बड़े राज्य पर खेती नहीं करवा सकता था, उसकी देखरेख नहीं कर सकता था। राजा अपना जो है ये राज्य सभा वगैरह संभालेगा कि खेती संभालेगा, ठीक है। तो बहुत जो है राजा के लिए बहुत ही कठिन काम था, इसलिए राजा ने क्या किया कि सामंतों को जो है अपनी भूमि दे दिया, ठीक है। मतलब उनके नाम नहीं किया, मतलब उनको बेचने वगैरह का अधिकार नहीं दिया था, बस उसको खेती करने का अधिकार दिया था। राजा मतलब सामंत जो थे वो अपनी ज़मीन को कहीं भी बेच नहीं सकते थे या किसी सामंत से जो है वो खरीद नहीं सकते थे। केवल उनका यही काम था कि उस भूमि पर खेती करवाना और जो भी कर है, जो भी मिले कर, ठीक है, जैसे उत्पादन हुआ साल भर में तो उसका कुछ भाग जो है सामंत को मिलता था और सामंत उसी में से कुछ भाग राजा को दे देता था, ठीक है। तो इस तरह से सामंतवाद कार्य करता था। अगर और भी आगे हम लोग चर्चा करेंगे इस वीडियो में, तो अगर आपको सामंतवाद की परिभाषा लिखने को आ जाए तो आप इस तरह से लिख सकते हैं कि वह शासन व्यवस्था या प्रणाली जिसमें राज्य सर जो है जिसमें राज्य की भूमि बड़े-बड़े जमींदारों के अधिकार में रहती है उसे सामंतवाद कहते हैं। राज्य जो है राजा का बड़ा राज्य होता था और उसकी भूमि छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट करके जो है सामंतवादों के अधिकार में रहता था, इसी को कहा जाता था सामंतवाद, ठीक है। सामंतों को जमींदार भी कहा जाता था, ठीक है, क्योंकि जमीन का मालिक होते थे तो उसको कहा जाता था जमींदार।
ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ तक तो समझ गए होंगे, कोई कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट भी कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सामंतवाद के प्रमुख तत्व क्या थे, यानी सामंतवाद के प्रमुख तत्व क्या थे, किन चीजों पर सामंतवाद काम करता था। देखिए, पहला तत्व था जागीर, जागीर, ठीक है, जागीर, और दूसरा था संप्रभुता, और तीसरा था संरक्षण। अब ध्यान दीजिएगा, जागीर किसको मिलता था? सामंतवाद, सॉरी सामंतों को मिलता था। ठीक है, जागीर किसको मिलता था? सामंतों को। तो सामंतों को जो भूमि मिलता, ठीक है, सामंतों को जो भूमि मिलता था राजा से, उसको वो तो उसको खरीदते नहीं थे। मेन प्रॉब्लम देखिए, अब समझिए, सामंत जो थे वो राजा से जमीन खरीदते थोड़े थे, वो तो राजा खुद उसको देता था। यानी जो शक्तिशाली लोग हुआ करते थे राज्य में, जैसे राजा के अलावा और कोई भी शक्तिशाली आदमी हो गया, ठीक है, दो चार शक्तिशाली आदमियों को वो राजा अपने पास बुलाया और बोला कि ये लो तुम आ, इतना तुमको ज़मीन दे रहे हैं और उस पर जो है खेती वगैरह करवाओ और जो भी कर वगैरह मिलता है उसका कुछ हिस्सा हमको आकर के दे देना। ठीक है, तो इस तरह से सामंतों को क्या मिलता था? भूमि फ्री में मिलता था। तो जो है वो भूमि का पूरा अधिकार मतलब सामंतों के पास होता था, तो इसीलिए इसको कहा गया जागीर। ठीक है, यानी सामंतों का ही वो जमीन होता था तो उसको कहा जाता है जागीर। समझे? अब संप्रभुता, सामंतों को थोड़ा-थोड़ा अधिकार भी दिया गया था कि जो भी जमीन के मामले हो, मतलब सामंत क्या करता था कि किसानों को अप, जो सामंतों को जमीन मिला करता था, ठीक है, जमीन जो मिलता था वो जमीन को सामंत किसानों में बांट देता था। ठीक है, किसानों को छोटे-छोटे भाग में करके, मतलब किस जो उस जमीन को छोटे-छोटे भाग में करके किसानों को दे देता था। ठीक है, राज्य में बहुत सारे किसान थे तो सभी किसानों को थोड़ा-थोड़ा करके जमीन दे देता था और उस पर खेती करवाता था। तो अगर किसानों को कोई भी समस्या वगैरह होती या कुछ भी होता तो उसका न्याय करने का अधिकार भी सामंतों के पास होता था। राजा कहता था कि जो भी इन लोगों की समस्या हो, जो भी न्याय वगैरह करना हो, वो सभी तुम कर सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से सामंतों को संप्रभुता भी दिया गया था। ठीक है, सामंत भी अधिकार जो है, सामंत भी न्याय करते थे।
छोटे छोटी बातों के लिए राजा के पास नहीं जाना पड़ता था लोगों को, जो है सामंत ही उसका न्याय कर देते थे। और संरक्षण, तीसरा तत्व है संरक्षण। अब एक चीज और है कि राजा जो है वो सामंतों को फ्री में जमीन क्यों दे? बात आती है कि सामंत जो है, राजा जो है वो सामंतों को फ्री में जमीन क्यों दे? तो फ्री में जमीन वो इसलिए देता था कि सामंतों को कहता था कि मेरे पूरी सुरक्षा की जिम्मेदारी तुमको करनी होगी, ठीक है, मेरी पूरी सुरक्षा की जिम्मेदारी तुमको लेनी होगी। मतलब राजा की जो भी सुरक्षा की जिम्मेदारी थी वो सामंत लोग करते थे। ये सामंत लोगों का जो है जिम्मेदारी था कि राजा को सुरक्षित रखना। सामंतों को राजा जमीन दे दिया। अब सामंत लोगों का काम था कि राजा को सुरक्षा का ध्यान रखना, राजा की सुरक्षा का ध्यान रखना। तो इस तरह से सामंत जो थे वो राजा के लिए संरक्षण का कार्य करते थे, क्योंकि राजा जो है पहले के समय में ज़्यादा सैनिक वगैरह नहीं होते थे और युद्ध जो थे वो सभी भाला, तीर धनुष, ठीक है, ये सभी चीज़ें, पत्थर के औजार जो थे, ये सभी चीज़ों से चलते थे उस समय। तो ज़्यादा उस समय बम, गोला, बारूद जो है, ये बंदूक, ये जितना भी ए के फोर्टी सेवन, ये सब जितने बंदूक वगैरह हैं, ये सभी कहीं कुछ नहीं हुआ करते थे, ठीक है। पहले का युद्ध जो है वो जो ये क्या कहते हैं, भाला, गड़ासा, ठीक है, ये तलवार, तीर धनुष, ये सभी चीज़ों से लड़े जाते थे। तो इसमें सैनिकों की बहुत ज़्यादा जो है डिमांड थी, सैनिक बहुत ज़्यादा चाहिए ये सभी के लिए, क्योंकि एक भाला जो है एक ही जो है आदमी चलाएगा, ठीक है, एक ही सैनिक चलाएगा और एक बार में एक ही दो को मार सकता है। अब मान लीजिए अभी का टाइम है, अभी का ए के फोर्टी सेवन है, वो सभी अगर एक वो कोई सैनिक चला दे तो धड़धड़ा के एक बार में जो है सौ आदमी को मार सकता है। तो एक सैनिक यहाँ पर सौ पर भारी पड़ रहा है। और पहले क्या होता था कि घा जो है तीर धनुष से ये सब चलता था, तो एक सैनिक जो है मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ तीन से चार लोगों को मार सकता है, ठीक है, अगर अच्छा सैनिक है तो, निपुण सैनिक है तो, वरना एक से अधिक को नहीं मार सकता है, ठीक है। तो पहले के बारे में आप समझ सकते हैं, फिल्मों वगैरह में देखे भी होंगे कि जो है पहले तीर धनुष से जो चलता था वो एक तीर से मारो तो एक ही आदमी मरेगा, ठीक है, वो भी मरेगा कि नहीं क्या पता। तो एक सैनिक अगर एक तीर चलाएगा तो एक आदमी को मार सकता है, ठीक है, और दोबारा उसको तीर लगाना, ये खींचना, चलाना, ठीक है, बहुत टाइम लग जाता है। और आज का टाइम है डायरेक्ट एक ट्रिगर दबाओ, धड़ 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 काम खत्म, ठीक है। तो इस तरह से चलता था पहले। तो इसलिए जो है सामंतों की जिम्मेदारी थी कि राजा की सुरक्षा का ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये तो आप लोग समझ गए होंगे ना, ये तीन प्रमुख तत्व, जागीर, संप्रभुता और संरक्षण। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है कि सामंतवाद का उदय कब हुआ, ठीक है, सामंतवाद का उदय कब हुआ? तो सामंतवाद का उदय जो है वो नौवीं शताब्दी में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? नौवीं शताब्दी में। जब सामंतवाद का उदय जब हुआ तो राजा जो था उस समय शक्तिशाली नहीं हुआ करता था, ठीक है, और राजा ज़्यादा शक्तिशाली नहीं होता था तो उसके लिए देख रेख करना बड़ा ही मुश्किल हो जाता था राज्यों के लिए, जिसके चलते सामंतों को जो है आ, लाया गया राजा के द्वारा। तो इसकी जो उत्पत्ति है वो नौवीं शताब्दी में आ, सबसे पहले यूरोप में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? याद रखना, सामंतवाद का उदय सबसे पहले यूरोप में हुआ था, यूरोप में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? नौवीं शताब्दी में। तो इस तरीके से सामंतवाद की उत्पत्ति हुई थी। और ये बस इतना याद रखना कि सामंतवाद का उदय जो है नौवीं शताब्दी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? यूरोप में हुआ था। क्योंकि उस समय राजा जो है ज़्यादा शक्तिशाली नहीं हुआ करता था, राजा के पास सैनिक वगैरह भी बहुत कम हुआ करते थे, जिसके कारण राज्य की देखरेख करना थोड़ा मुश्किल होता था। तो बीच में जो है वो सामंतवाद को ला दिया, ठीक है, सामंत को ला दिया, जो जैसे राजा के अलावा भी राज्य में और जो है थोड़े मोड़े शक्तिशाली लो, लोग रहा करते थे, ठीक है। राज्य में सबसे शक्तिशाली तो राजा है, राजा के अलावा भी और शक्तिशाली लोग रहा करते थे राज्य में, तो उन्हीं शक्तिशाली लोगों को जो है राजा अधिकार दे दिया थोड़ा बहुत, ठीक है, जमीन दे दिया उनको और उनको और चीज़ों का न्याय करने का अधिकार ये सभी दे दिया, तो जिसके कारण सामंतवाद का धीरे धीरे उदय होने लगा, क्योंकि राजा के पास तो और कोई चारा भी नहीं है, ठीक है। राजा खुद अपनी सुरक्षा का ध्यान उस समय नहीं रख पाता था, तो वो क्या राज्य का संचालन पूरी अच्छी तरीके से करेगा। तो इस तरह से राजा जो है सामंतवाद की उत्पत्ति हुई थी। अब सामंतवाद की विशेषताएं क्या क्या थी, अब ध्यान देना।
सामंतवाद की विशेषताएं देखिए, जो पहली विशेषता इसमें है कि राजा जो है वो सर्वोच्च सत्ताधारी होता था, मतलब राज्य का सबसे मतलब पावरफुल, सबसे पावरफुल आदमी राजा होता था। ठीक है, सबसे पावरफुल व्यक्ति राजा होता था। क्योंकि मैं बार बार आदमी बोलते रहा हूँ तो ऐसा थोड़े है कि राजा केवल आदमी भी होगा, वो जो है रानी भी हो सकती है। तो इसलिए राज्य का सर्वोच्च सत्ताधारी व्यक्ति राजा होता था उस समय। ठीक है, और ये सामंतवाद की विशेषता थी और उसके नीचे सामंत काम करते थे। राजा के बाद कौन था? सामंत लोग। ठीक है, राजा के बाद शक्तिशाली कौन था? सामंत लोग। ठीक है, अब दूसरा पॉइंट, राजा के सहायक सामंत होते थे, यानी राजा के सहायता करने वाले कौन होते थे? तो सामंत लोग होते थे, क्योंकि सामंतों के पास जागीरें होती थी। ठीक है, और जिन्हें वह कृषक वर्ग में बांट देते थे, और सामंत लोग राजा को सैनिक सहायता देते थे। यानी राजा भूमि दे रहा है जब सामंतों को, तो उसके बदले सामंत जो है राजा को सैनिक देते थे। इन सब का एग्रीमेंट होता था उस समय। ठीक है, राजा एग्रीमेंट करवाता था कि हम तुमको जमीन दे रहे हैं, तुम हमको सैनिक सहायता दोगे, ठीक है, और हमारी सुरक्षा का ध्यान रखोगे। तो इस तरह से एग्रीमेंट होता था जमीन देने से पहले। तो जो है सामंत जो थे वो अपने क्षेत्र में निरंकुश शासक होते थे। ठीक है, मतलब जितना जमीन दिया गया है सामंतों को उसमें वो अपना शासन चलाते थे सामंत लोग। ठीक है, और सामंतों को कृषकों के पक्ष में न्याय करने का भी अधिकार था। तो ये राजा के जो सहायक होते थे वो सामंत ही होते थे राज्य चलाने में। ठीक है, उस समय। अब देखिए तीसरा पॉइंट आते हैं, समाज का द्विवर्गीय होना, ये सामंतवाद की प्रमुख विशेषता है। कैसे समझिए, जब सामंतवाद की उत्पत्ति हो गई तो राज्य जो है दो वर्गों में बट गया। राज्य क्या है, दो वर्गों में बट गया। ठीक है, एक हो गया तो सामंत लोग, ठीक है, जो पावरफुल होते थे। ठीक है, राजा को छोड़कर मैं बात कर रहा हूँ, राजा को छोड़कर, क्योंकि राजा एक ही व्यक्ति होता है। तो राज्य जो है दो भागों में बट गया, एक हो गया सामंत और एक हो गया कृषक लोग। ठीक है, ये दो भागों में बट गया राज्य। सामंत लोग बहुत पावरफुल हो गए और कृषक लोग बहुत ही एकदम मतलब क्या कहें आ, दास बन गए। ठीक है, सामंत जैसे जैसे कहते थे वैसे वैसे कृषकों को करना था। ठीक है, तो इस तरह से सामंत लोग जो है कृषकों को दास बना करके रखते थे।
तो इस तरह से समाज जो है दो वर्गों में बट गया था, ये सामंतवाद की विशेषता थी। हाँ, एक दास प्रथा है, ठीक है, चौथा विशेषता दास प्रथा है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं किसानों को सामंत लोग दास बना करके रहते थे, क्योंकि सामंतों के पास बहुत ज़्यादा अधिकार होता था, शक्तिशाली होते थे। तो इस तरह से सामंत लोग कृषकों को दास बनाकर रखते थे, इसलिए दास प्रथा उस समय विशेष दास प्रथा जो है चलता था, ठीक है। अगला है पांचवा, जागीरदारी प्रथा। देखिए, राजा अपनी सारे भूमि शक्तिशाली सामंतों में बांट देता था और ये सामंत जो है उसे कृषकों को मानी किसानों को खेती करने के लिए दे देते थे, ठीक। और सामंत जो है समाज में सामंतों की स्थिति बहुत ही सुदृढ़ और सकुल थी, ठीक, सकुशल थी। तो सामंतों को राजा से क्या मिलता था? जागीर मिल जाता था। तो इस तरह से जागीरदारी प्रथा चलता था। ये सभी सामंतवाद की विशेषताएं हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सामंतवाद का पतन। सामंतवाद का पतन कैसे शुरू हुआ? तो सामंतवाद का पतन जो है वो तेरहवीं सदी में शुरू हुआ था, ठीक है, तेरहवीं सदी में शुरू हुआ। जो है सामंत लोग क्या किए कि क्या करते थे कि मतलब उनका हद ही बढ़ गया बहुत ज़्यादा। सामंत लोग किसानों पर पहले तो जो है अधिक उनको दास बनाकर रखते थे, ठीक है, और इसके अलावा धीरे धीरे इतना अत्याचार अपना बढ़ाने लगे कि किसानों का शोषण करने लगे, ठीक है, किसानों का शोषण करने लगे। वो जो खेती वगैरह करते थे किसान, उन खेती को वो सब सामंत ले लेता था, ठीक है, थोड़ा बहुत ही देता था किसानों को खाने पीने के लिए। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा मात्रा में सामंतों का अत्याचार बढ़ने लगा, जिसके कारण सामंतवाद का पतन शुरू हो गया। तो हम लोग ये जानेंगे कि सामंतवाद के पतन के क्या-क्या कारण हैं, ठीक है। चलिए यहाँ देखिए, सामंतवाद के पतन के क्या-क्या कारण हैं, एक एक करके हम लोग चर्चा करेंगे सभी के बारे में। तो सबसे पहला पत जो है सामंतवाद के पतन के कारण है कि राजा की शक्ति में वृद्धि। अब ध्यान देना, पहले जो है सामंतवाद के समय राजा की के पास ज़्यादा शक्तियाँ नहीं होती थी, मतलब राजा के पास सैनिक शक्तियाँ ज़्यादा नहीं होती थी। मैंने पहले भी बताया है कि राजा के पास जो है सैनिक ज़्यादा नहीं होते थे और ज़्यादा युद्ध के जो है सामान वगैरह भी नहीं थे, सब भाला तीर धनुष से सबसे लड़ाई करते थे सैनिक लोग। तो अब क्या हुआ कि नौवीं शताब्दी से तेरहवीं शताब्दी, ठीक है, का कब आ गया? तेरहवीं शताब्दी में। हम लोग अभी कहाँ पर हैं?
मतलब अभी हम किस समय की बात कर रहे हैं? तेरहवीं शताब्दी की। ठीक है, जब सामंतवाद का पतन शुरू हुआ तो नौवीं शताब्दी में सामंतवाद शुरू हुआ था और तेरहवीं शताब्दी में समांत हुआ, जो समाप्त हुआ। ठीक है, तो इतने समय के बीच राजा जो है, राजा की शक्तियों में वृद्धि हो गई, क्योंकि उसके राज्य में जो है गोला बारूद और जो है आ, क्या कहें, गोला बारूद बनाने शुरू हो गए, युद्ध के अनेक यंत्र बनाने शुरू हो गए धीरे धीरे। तो इस तरह से राजा की शक्तियों में वृद्धि हो गई, यानी राजा की सैनिक शक्तियों में वृद्धि हो गई। राजा के सैनिक ही अब मजबूत हो गए। अब उनको लगा कि अब हमें सामंतों की जो आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि राज सामंत जो है राजा की सुरक्षा से ज़्यादा किसको का शोषण करते थे, किसानों का शोषण करने लगे। राजा की सुरक्षा का ध्यान ज़्यादा अब नहीं रहा उनको, अब वो किसानों का शोषण करने लगे। मतलब उनको लगने लगा कि अब हम ही राजा हो गए। तो इस तरह से धीरे धीरे राजा ने सोचा कि अब हमें जो है अपनी शक्तियों में वृद्धि करनी चाहिए, क्योंकि सामंत लोग अब खुद को ही राजा समझने लगे, वो अपने एरिया में वो खुद को ही राजा समझने लगे। तो और किसानों पर अत्याचार भी करते थे और राजा को जो है टैक्स जो किसानों से लेते थे, जैसे अनाजों अनाज लेते थे कर के रूप में, तो उन कर को भी जो है कि राजा को कम दिया करते थे। ठीक है, सब कुछ अपने पास अपना धन बढ़ाने लगे सामंत लोग। तो इस तरह से राजा को लगा कि अब हमें अपनी शक्तियों को बढ़ाना चाहिए। तो बहुत सारे युद्ध यंत्रों का जो है आ, क्या निर्माण किया जाने लगा। ठीक है, बहुत सारे युद्ध तकनीकों का निर्माण किया जाने लगा, जिसके कारण राजा की शक्तियों में वृद्धि हुई और राजा ने क्या किया, सामंतों को उसके अधिकार से वंचित कर दिया। ठीक है, क्योंकि पहले राजा के पास ज़्यादा शक्ति नहीं होता था तो उनकी सुरक्षा का ध्यान रखने वाला कोई नहीं था, तो इस तरह तो इसीलिए जो है सामंतों को रखा था वो। अब खुद राजा शक्तिशाली हो गया तो सामंतों को क्यों रखेगा, सामंतों को हटा दिया। ठीक है, अब डायरेक्ट किसानों को जमीन देने लगा राजा, अब डायरेक्ट किसानों को जमीन देने लगा, अब सामंतों को बीच में क्यों रखे। तो इस तरह से राजा की शक्ति में वृद्धि हुई तो सामंतवाद का पतन शुरू हो गया। दूसरा है बारूद का आविष्कार। अब बारूद का आविष्कार ये सभी हो गया तो सैनिक जो है राजा का सैनिक भी मजबूत हो गए। ठीक है, राजा के सैनिक क्या हुए, मजबूत हो गए, धीरे धीरे अब शक्तिशाली होने लगे। तो इस तरह से सामंतवाद धीरे धीरे खत्म होने लगा। अब धर्म योजनाओं का प्रभाव।
देखिए, धर्म योजनाओं का प्रभाव, सॉरी धर्म योजनाओं ना, धर्म योद्धाओं, ठीक है, थोड़ा मिस्टेक हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे धर्म योजनाओं नहीं होगा, धर्म योद्धाओं का प्रभाव, ठीक है। धर्म योद्धा जो थे, धर्म के लिए लड़ाई जो करते थे जो लोग, उसको कहा जाता था धर्म योद्धा, ठीक है, धर्म योद्धा। तो धर्म योद्धाओं का प्रभाव कैसे पड़ा, चलिए मैं इसको बताता हूँ। देखिए, ईसाइयों का पवित्र जो है तीर्थ स्थल हुआ करता था जेरूसलम। क्या? जेरूसलम, ठीक है, यहाँ पर जो है जेरूसलम, ठीक है, तो ईसाइयों का पवित्र तीर्थ स्थल हुआ करता था जेरूसलम। अब ये जेरूसलम, जेरूसलम पर मुसलमान ले, जो मुसलमान जो तुर्क लोग हुआ करते थे, तुर्की में उस समय मुसलमान होते थे, तो मुसलमानों ने क्या किया कि अधिकार कर लिया जेरूसलम पर। अब जेरूसलम पर अधिकार कराया और जेरूसलम को ईसाइयों से मुक्त कराना चाहा, मतलब जेरूसलम से सभी ईसाइयों को भगाना चाह रहे थे मुसलमान लोग, तो भगाना चाह रहे थे तो ईसाई लोग भी जो है उसके लिए युद्ध किए, लड़ाई करने लगे। तो इसी के लिए एक हज़ार पंचानवे ईस्वी से चौदह तिरपन ईस्वी तक, ध्यान देना, एक हज़ार पंचानवे ईस्वी से, ठीक है, जब सामंतवाद चल रहा था उसी समय एक हज़ार पंचानवे ईस्वी से चौदह सौ तिरपन ईस्वी तक, चौदह सौ तिरपन ईस्वी तक अनेक युद्ध लड़े गए, ठीक है, अनेक युद्ध लड़े गए और ईसाई लोग जो थे वो युद्ध किए किससे? मुसलमान लोग से। कहाँ पर? जेरूसलम पर, ठीक है, जेरूसलम में, यानी तीर्थ स्थल था ईसाइयों का जेरूसलम, तो उस पर मुसलमान अधिकार कर लिए थे। तो ईसाई लोग जेरूसलम लड़ने आते थे जो है इन एक हज़ार पंचानवे से लेकर चौदह सौ तिरपन ईस्वी के बीच में, तो बहुत बार लड़ने आए वो। तो इन युद्धों से क्या फायदा हुआ राजा को कि युद्ध तो हो रहा था, ठीक है, लेकिन इन युद्ध में सामंत लोग बहुत ज़्यादा मात्रा में मारे गए, ठीक है, सामंत लोग बहुत ज़्यादा मात्रा में मारे गए, तो सामंतों की कमी हो गई, और सामंतों की कमी हो गई तो सामंत का जो है सामंतवाद का भी धीरे धीरे पतन होना शुरू हो गया। तो इस तरह से जो है सामंतवाद का पतन यहाँ से होने लगा, धर्म योद्धाओं का प्रभाव पड़ा सामंतवाद पर, ठीक है। अब था परस्पर संघर्ष की भावना।
तो देखिए, ये परस्पर संघर्ष की भावना जो है ना, इसको समझिए अब। सामंत लोग जो क्या करते थे कि इसका मतलब एक सामंतवाद के पतन का एक मुख्य कारण था ये, ठीक है, कि महा जो सामंत लोग होते थे वो स्वार्थी हो गए धीरे धीरे, ठीक है, स्वार्थी होने लगे, अपने स्वार्थों के कारण परस्पर युद्ध करते रहते थे और इस युद्ध, इस निरंतर युद्ध के कारण जो है सामंतों की सैनिक शक्ति इन आत्मघाती युद्धों में नष्ट होती रही, जिससे सामंत वर्ग सैनिक दृष्टि से दुर्बल हो गया। वे आर्थिक दृष्टि से भी दुर्बल हो गए और बड़ी संख्या में सामंत इन युद्ध में मारे गए। इससे भी सामंत दुर्बल हुआ और सामंतवाद का पतन शुरू होने लगा। सामंत लोग क्या किया करते थे कि जो एक सामंत है वो दूसरे सामंत से युद्ध करते रहता था कि भाई हम तुमको हराएंगे और तुम्हारा जमीन पर हम कब्जा करेंगे, ठीक है, तो हम और जो है धनवान हो जाएंगे और जो है हमारे जो है शक्ति बढ़ जाएगा। तो इस तरह से एक मतलब दो तीन दो सामंतों के बीच ऐसे युद्ध चलता रहता था। तो इसी युद्ध में दोनों सामंत टाटा बाय बाय हो गए, ठीक है, दोनों सामंत क्या हुए, अलविदा। तो इस तरह से सामंतों सामंत धीरे धीरे खुद खुद मतलब लड़कर ही सभी सामंत जो लोग हैं आपस में लड़ते लड़ते ही और ख़त्म हो गए थे। तो इस तरह से सामंतवाद का पतन भी होने लगा था। फिर है व्यापारिक उन्नति। देखिए, धर्म योद्धाओं के कारण यूरोप के व्यापार तथा वाणिज्य में बहुत अधिक वृद्धि हुई थी, क्योंकि धर्म युद्ध जब हो रहा था तो उस समय बहुत सारे चीज़ें चाहिए उनको, धर्म योद्धाओं को क्या चाहिए, जो लड़ते थे उनको क्या चाहिए, जैसे तीर धनुष भाला जो युद्ध के सामान थे, खाने पीने की चीज़ें, वो सभी चाहिए। तो इससे राज्य के व्यापारिक में उन्नति हुई और राजा का धन बढ़ने लगा, ठीक है, तो राजा धीरे धीरे शक्तिशाली होने लगा, तो इसलिए सामंतों को हटा दिया। अगला है नवीन नगरों का विकास। अब नए नए नगरों का विकास होने लगा। तो नए नए नगरों का विकास होने लगा तो ये नगर जो थे वो व्यापारिक केंद्र के रूप में थे। कैसे थे? व्यापारिक केंद्र के रूप में। तो यहाँ पर व्यापार ज़्यादा होता था। तो ऐसे ही नए नए नगरों का निर्माण होने लगा और व्यापार जो है बढ़ने लगा। तो व्यापार बढ़ने लगा तो राजा की शक्तियों में वृद्धि हुई, राजा का धन बढ़ने लगा तो राजा की शक्तियों में वृद्धि होने लगी, जिसके चलते धीरे धीरे राजा शक्तिशाली होने लगा और सामंतों को हटा दिया।
अगला है मुद्रा का प्रचलन। अब देखिए मुद्रा का प्रचलन, तो जो लोग थे विदेशों से व्यापार करने करते थे या जो व्यापारी लोग थे, <clears throat> ध्यान देना, व्यापारी लोग जो थे वो सामंतों से सामान वगैरह लेते थे। पहले क्या था कि पहले ये था कि सामान के बदले सामान मिलता था। <clears throat> मतलब आपको कोई सामान लेना है किसी से तो आपको कोई सामान देना पड़ेगा। लेकिन व्यापारी लोग अपना दिमाग लगाए, और क्या दिमाग लगाए कि सामंतों से वो लोग सामान अब खरीदने लगे। तो सामंतों से खरीदने लगे सामान, तो प्रचलन था उस समय कि सामान के बदले सामान, लेकिन व्यापारी लोग दिमाग लगाए वो ये किए कि सामंतों को, जो सामंतों से सामान खरीदते लेकिन उसको सामान नहीं देते, उसको मुद्रा देते, पैसा दे देते। ठीक है, पैसा दे देते। तो पैसा क्या है, वो खत्म होने वाला चीज़ है, ठीक है, कभी भी उड़ा सकता है वो। तो इस तरह से व्यापारी लोग सामान खरीदते सामंत लोग से, मतलब सामंतों से ज़मीन वगैरह खरीदते या कुछ भी खरीदते तो उसको पैसा देते, उसको मुद्रा देते। तो मुद्रा देते तो अब सामंतों के पास धीरे धीरे ज़मीन वगैरह सब खत्म होने लगा और जो है मुद्रा उसके पास बढ़ने लगा। तो मुद्रा का वो क्या करेगा, अपना जो है खर्चा बर्चा चलाएगा। ठीक है, तो इस तरह से सामंतवाद का पतन भी शुरू हो गया धीरे धीरे। अब था कृषकों का विद्रोह। अब सामंत लोग बहुत ज़्यादा अत्याचार करने लगे किसानों पर, तो किसान लोग भी जो है धीरे धीरे जागरूक हुए और सामंतों के प्रति विद्रोह करने लगे। ठीक है, विद्रोह करने लगे अब, और सामंतों से लड़ाई झगड़ा विद्रोह वगैरह सब चलने लगा। तो धीरे धीरे कुछ सामंत लोग भी मारे गए। तो इस तरह से सामंतवाद का पतन भी होने लगा कृषकों के विद्रोह के कारण। अब आता है अगला कारण है राष्ट्रीयता की भावना का उदय। अब कहीं पर विद्रोह का कारण यह भी था कि राष्ट्रीयता की भावना धीरे धीरे लोगों के मन में आने लगी कि मतलब राष्ट्रीयता की भावना क्या है कि मतलब ये जो है हमारा देश है, ये हमारा राज्य है, ठीक है, और इस पर जो है हमारा अधिकार है। लोगों के दिमाग में आने लगा कि ये हमारा राज्य है, इस पर हमारा अधिकार है, राजा हमारा है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें किसानों के मन में आने लगी, मतलब देश के लिए एकता आने लगी, ठीक है, अपने राज्य के लिए एकता की भावना आने लगी। तो इस तरह से किसान जो है सभी एक हो गए और विद्रोह करके सामंतों को हटा दिए।
अब अगला कारण है आंतरिक दुर्बलता। देखिए, सामंतवाद के पतन में उसकी आंतरिक दुर्बलता भी जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में उत्तरदायी थी। सामंतवाद के जो है, सामंतवाद निरंतर युद्ध प्रणाली पर आधारित था। सामंतवाद जो है निरंतर युद्ध, जो सामंत लोग निरंतर युद्ध करते रहते थे अपने अधिकार के लिए जो है, या दूसरे सामंतों से, ठीक है, दूसरे सामंतों से युद्ध करते रहते थे और अधिक भूमि पाने के लिए। तो उनके सामंत जो है वितरा आ, मतलब जो सामंत लोग थे वो उत्तराधिकार या विवाह के द्वारा भूमि और प्राप्त करते थे। मतलब समझे, जैसे कोई दूसरा सामंत है, ये दो सामंत हैं, मान लीजिए एक ये सामंत है, एक ये सामंत है, ये सामंत इस सामंत की बेटी से शादी कर लिया, ठीक है, शादी किया तो इसके बदले वो जो है राज्य की भूमि मांग मांग लिया कुछ, ठीक है, कुछ राज्य की भूमि मांग लिया, तो इस तरह से इस सामंत के अधिकार में ये भूमि हो गई, ठीक है। तो इस तरह से सामंत बहुत सारे शादी विवाह करने लगा इस तरह से भूमि के चक्कर में, तो धीरे धीरे वो आंतरिक रूप से कमज़ोर हो गया, ठीक है, आंतरिक दुर्बलता आ गई। तो इस तरह से आंतरिक जो है सामंत जो है आंतरिक दुर्बल हो गया, तो जिसके चलते धीरे धीरे उसका भी पतन शुरू हो गया। तो सामंत यही सभी उलझन में पड़ा रहा, ठीक है, इसी सब में उलझा रहा, तो जिसके चलते सामंत धीरे धीरे आंतरिक रूप से दुर्बल हो गया और सामंतवाद का पतन जो है हो गया, ठीक है। तो यही सभी कारण था सामंतवाद के पतन के। और अगर कोई कंफ्यूजन लग रहा हो कहीं पर तो आप ज़रूर पूछना कमेंट करके। तो यहीं तक आज लास्ट करते हैं और मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। कोई सवाल वगैरह आपके पास हो तो कुछ भी, तो आप लोग कमेंट ज़रूर करना, उसका जवाब अगले वीडियो में दे दिया जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।